नमस्कार, मैं हूं कोमल राव, आप देख रहे हैं NJP haryana. केंद्रीय मंत्री raoinderjitsingh ने आज जिला मुख्यालय रेवाड़ी से सटे गांव रामपुरा में पाँच करोड़ छियासी लाख की लागत से बने हैफेड भंडार गृह और rajiyaka गांव में बने पैक्स बैंक का उद्घाटन किया। प्रदेश के सहकारिता एवं जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी मंत्री Dr banwarilal के निमंत्रण पर राव इन दोनों का उद्घाटन करने rajiyaka पहुंचे थे। कोसली के विधायक laxmanyadav भी उनके साथ मौजूद थे। राव के इस दौरे की राजनीतिक संदर्भ में व्याख्या की जाए तो यह कहना ज़्यादा उचित होगा कि चुनाव नज़दीक हैं और Dr banwarilal अपनी चुनावी तैयारी शुरू कर चुके हैं। खुद की ज़मीन मजबूत करने के लिए ही डॉक्टर लाल ने आज राव के लिए लाल कालीन बिछाया। बावल विधानसभा क्षेत्र के जिस rajiyaka गांव में banwarilal ने राव का कार्यक्रम रखवाया, वह पूरा क्षेत्र राव के प्रभाव वाला है। जाहिर है यहाँ उसी व्यक्ति को चुनावी लाभ मिलता है जो राव का हनुमान बनता है। कुछ महीनों की गतिविधियां यह बता रही हैं कि Dr banwarilal आने वाले समय में भी राव की छत्रछाया में ही आगे बढ़ेंगे और कोई अप्रत्याशित या बहुत बड़ा उलटफेर नहीं हुआ तो राव के ही हनुमान बने रहेंगे। चूंकि लोकसभा चुनाव भी अधिक दूर नहीं है, इसलिए इंद्रजीत सिंह ने भी गांव में जनसंपर्क के लिए देर से निकलने पर बातों ही बातों में अपनी न पहुंचने की मजबूरी भी बता दी। उन्होंने कहा कि कोविड के कारण दो तीन वर्ष तक सब कुछ रुका रहा और वह भी लोगों के बीच अधिक नहीं पहुंच पाए। उन्होंने कहा कि हमारे क्षेत्र में चिकित्सा सुविधाओं का बहुत अभाव है। माजरा में बनने वाला एम्स इस अभाव को पूरा करेगा। उन्होंने कहा कि मन ठीक है। ग्रामीणों ने शुरुआत में उदारतापूर्वक दो सौ एकड़ जमीन मुफ्त दी थी, लेकिन वन विभाग की आपत्ति के कारण मामला अटक गया था। उन्होंने माजरा गांव को आगे बढ़कर जमीन देने की पहल करने के लिए धन्यवाद किया। Dr banwarilal ने भी विधानसभा क्षेत्र में करवाए गए विकास कार्यों का विस्तार से जिक्र किया। उन्होंने यह भी कहा कि उनके सामने जब भी कभी कोई मांग लाई गई, उन्होंने आगे बढ़कर उसे पूरा किया। rajiyaka गांव में पैक्स बैंक का निर्माण इसी का उदाहरण है। यह भी बता दें कि कल आई आंधी बारिश के कारण जिस जगह पर टेंट लगाया गया था वह जगह बैठने लायक नहीं रही थी, इसलिए आयोजकों ने आनन फानन में दूसरी जगह व्यवस्था की थी। इसी के साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।